उदाहरण दो, सात दशमलव तीन चार पाँच छः जहाँ चार पाँच छः के ऊपर बार है, को P बटा Q के रूप में व्यक्त कीजिए। हमें सात दशमलव तीन चार पाँच छः जिसके ऊपर बार लगा हुआ है, यह संख्या चार पाँच छः बार बार दोहराई जाती है। हमें सात दशमलव तीन चार पाँच छः जो कि चार पाँच छः के ऊपर में बार लगा है, को P बटा Q में व्यक्त करना है। सबसे पहले हम मानेंगे माना माना P बटा Q बराबर सात दशमलव तीन चार पाँच छः और पाँच छः के ऊपर में हमारे पास बार लगा हुआ है। इसे हम कैसे लिख सकते हैं? P बटा Q बराबर सात दशमलव तीन चार पाँच छः, फिर से पुनः चार पाँच छः, जो ये बार बार पुनरावृत्ति होंगी इसी की। अब हम इस समीकरण में दोनों पक्षों में 10 का गुणा करेंगे। तो दोनों दोनों पक्षों को 10 का गुणा करने पर जब हम ऊपर वाले समीकरण को 10 से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्त होगा 10 P बटा Q बराबर, इस संख्या को जब हम 10 से गुणा करेंगे तो दशमलव एक स्थान दाईं ओर आगे बढ़ेगा, मतलब तीन के बाद दशमलव लगेगा। तो हमें प्राप्त हुआ तिहत्तर दशमलव चार पाँच छः चार पाँच छः। ये हमारा पहला समीकरण बना। अब हम क्योंकि यहाँ पे चार पाँच छः की पुनरावृत्ति बार बार हो रही है तो हम यहाँ पे दोनों पक्षों में एक हज़ार का गुणा करेंगे। तो दोनों दोनों पक्षों को एक हज़ार का गुणा करने पर। जब हम पहले समीकरण को एक हज़ार से गुणा करेंगे तो एक हज़ार को जब हम दस से गुणा करेंगे तो हमें दस हज़ार पी बटा क्यू प्राप्त होगा। उसी तरह से दाएँ पक्ष में जब हम एक हज़ार को तिहत्तर दशमलव चार पाँच छः चार पाँच से छः से गुणा करेंगे तो दशमलव तीन स्थान दाईं ओर आगे लगेगा। तब ये संख्या बनेगी तिहत्तर हज़ार चार सौ छप्पन दशमलव चार पाँच छः चार पाँच छः। इसे हम दूसरा समीकरण मानेंगे। आइए आगे हम अगले पृष्ठ में देखते हैं। अब हम समीकरण दो से एक को घटाने पर हमारे पास जो दूसरा समीकरण था उसके बाएँ पक्ष में दस हज़ार पी क्यू था, दस हज़ार पी बटा क्यू था, और पहले समीकरण में हमारे पास था दस पी बटा क्यू। तो हम इसे घटाने के लिए ऋण लगाएँगे और दस पी बटा क्यू, ये हमारा बायां पक्ष समीकरण दूसरा को हमने एक से घटाया। उसी तरह से दाएँ पक्ष में हमारे पास दूसरे समीकरण में था तिहत्तर हजार चार सौ छप्पन दशमलव चार पाँच छः चार पाँच छः। इसको हम घटाएँगे। हमारे पास पहले समीकरण में था तिहत्तर दशमलव चार पाँच छः चार पाँच छः, इसको हम घटाएंगे। तो जब हम बाएं ओर देखते हैं दस हज़ार पी बटा क्यू में से जब दस पी क्यू को हम घटाएंगे तो हमें प्राप्त होगा नौ हज़ार नौ सौ नब्बे पी बटा क्यू बराबर दशमलव के आगे की ओर जब संख्या को देखेंगे दशमलव चार पाँच छः चार पाँच छः, जब हम इसे घटाएंगे चार पाँच छः दशमलव चार पाँच छः चार पाँच छः से तो हमें दशमलव के बाद शून्य प्राप्त होगा। अब कहीं हम तिहत्तर हज़ार चार सौ छप्पन में से तिहत्तर को घटाते हैं तो हमें प्राप्त होगा तिहत्तर हज़ार तीन सौ तिरासी। जब हम नौ हज़ार नौ सौ नब्बे को पक्षांतर करेंगे तो हमें प्राप्त होगा P बटा Q बराबर तिहत्तर हज़ार आठ सौ तिहत्तर हज़ार तीन सौ तिरासी बटा नौ हज़ार नौ सौ नब्बे। अब कहीं हम इन संख्या को देखते हैं तो यह दोनों संख्या जो है तीन से पूर्ण विभाजित संख्याएं हैं। तब हम अंश और हर में इसको तीन से काटेंगे तो ये या इसे हम p बटा q को और छोटा करेंगे काटने के बाद तो तीन दूनी छः, एक बचा तो तेरह हुआ, तीन चौक बारह, फिर एक बचा तो ये तेरह बन गया, तीन चौक बारह, एक बचा तो ये अट्ठारह, तीन छक्के अट्ठारह, तीन एकम तीन बटा। अब इसे फिर से पुनः हम तीन से काटेंगे तो तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन शून्य शून्य। तब हमने दी गई संख्या को p बटा q के रूप में लिखा चौबीस हज़ार चार सौ इकसठ बटा तीन हज़ार तीन सौ तीस। यह इस उदाहरण का हल होगा।
करके देखें। निम्नलिखित दशमलव को p बटे q के रूप में परिवर्तित कीजिए। पहला, एक दशमलव दो तीन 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 इत्यादि। दूसरा, तीन दशमलव आठ आठ इत्यादि। तीसरा, तीन दशमलव दो शून्य चार तीन चार तीन इत्यादि।